जय हिंद साथियों, एक सवाल अक्सर हमारे जहन में खटकता रहता है कि ugc net history की प्रिपरेशन अगर हम करते हैं, ugc net की अगर हम प्रिपरेशन करते हैं, ये दिमाग में हमेशा सवाल खटकता रहता है कि कहाँ से स्टार्ट करें, कौन सी पुस्तक लें। और आप जब बिना कुछ पढ़े हुए जब अटेम्प्ट दे लेते हैं और उसके साथ जब रिजल्ट आता है अटेम्प्ट के बाद, तो आपके हाथ खाली रहता है, नो रिजल्ट्स। उसके बाद फिर किसी दोस्त से सजेशन लेते हैं और कोई दूसरा जो मार्केट में अवेलेबल कई ऐसे रद्दी बुक हैं, बहुत सारे गाइड्स हैं जो पढ़ लेते हैं और पढ़ने के बाद फिर आपके जो है हाथ निराश लगता है, निराशा के अलावा कुछ नहीं लगता है। तो घबराए नहीं, आज के सेशन में जो मैं बात करने वाला हूं आपसे वो बेसिक क्या किताब पढ़ी जाए। कहते हैं कि अच्छे शिक्षक, अच्छे मार्गदर्शक वही होते हैं जो आपको ये बताए कि क्या नहीं पढ़ना है। पढ़ना क्या है वो तो ठीक है, क्या नहीं पढ़ना है, छोड़ना क्या है वो ज़्यादा ज़रूरी है। पढ़ने के लिए तो अनंत है चीज़ें, हमें क्या पढ़ना है जिससे हमारा जेआरएफ नेट history कम से कम हमारे हाथ में हो, हम इतना एलिजिबल हो सके कि असिस्टेंट प्रोफेसर बन सके कहीं पे भी। तो बच्चों आज इस सेशन में हम यही बात करने वाले हैं कि कौन-कौन सी पुस्तकें हमारे को प्रीफर करनी है इतिहास के लिए, इतिहास नेट के पेपर 2 के लिए। तो घबराइए नहीं, आज के सेशन में जो मैं बेसिक आपसे बात करने वाला हूं वो यही कि अगर history की बुक अगर हम लोग ऑप्ट करते हैं, फॉर एग्जाम्पल history की बुक अगर हम लोग ऑप्ट करते हैं, देखो ध्यान से, history की बुक अगर हम चाहते हैं लेने के लिए, ठीक है, तो बेसिकली कौन-कौन सी बुक को हम प्रीफर करें, इसको जानने से पहले आप इतना याद रखें, क्या आप इनिशिएटर है, क्या पहली बार आप पढ़ रहे हैं? तो पहली बार अगर पढ़ रहे हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा एनसीईआरटी, कि एनसीईआरटी के टेक्स्ट बुक को जरूर पढ़ें और रेफरेंसेस, टेक्स्ट बुक और इसके reference book plus reference book. ये वजह है कि बहुत सारे लोग डायरेक्टली बड़े-बड़े बुक को पढ़ने शुरू कर देते हैं। मैं ये कभी सजेस्ट नहीं करता कि बहुत बड़ा बुक पढ़ा जाए, पढ़िए छोटा ही बुक, कोई दिक्कत नहीं, छोटे-छोटे स्तर से शुरू कीजिए, सिक्स्थ क्लास से ट्वेल्थ क्लास तक आप इसको स्टडी कीजिए, आपको रियलाइज हो जाएगा चीजें। इसके अलावा एनसीईआरटी के अलावा जो दूसरा बुक बनता है आपके यूजी और पीजी लेवल के जो बुक्स हैं आपके, ये बुक्स को जो स्टैंडर्ड बुक है, स्टैंडर्ड आपके बुक्स हैं, उस बुक्स को स्टडी कीजिए, ये आपके लिए मोर देन सफिशिएंट है। कहते हैं कि इसी बुक को बार-बार रिवाइज करें, आपका रिजल्ट बनेगा। लेकिन जो आप में जो चुल मचा रहता है ना दिमाग में कि ये किताब पढ़ ले, ये किताब पढ़ ले, उन चुल के लिए मैंने कुछ किताब सजेस्ट की हैं सजेस्टेड बुक में। देखो ये सभी वो किताब हैं जो आप पढ़ सकते हैं अपने ugc net के लिए सजेस्टेड बुक में। देखो ध्यान से, आज की सेशन में हम सिर्फ सजेशंस बुक के बारे में आए हैं वर्णन करने के लिए।
पहला, अगर आपसे पूछे कि कौन सी किताब पढ़ सकते हैं तो कृष्णा रेड्डी की किताब को आप स्टडी कर सकते हैं। कृष्णा रेड्डी, रेड्डी जी की किताब को आप स्टडी कर सकते हैं। दूसरे नंबर पे आप डीएस तिवारी की किताब को स्टडी कर सकते हैं। डीएस तिवारी ये गाइड है, हालांकि बहुत हेल्पफुल नहीं है, लेकिन फिर भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस वगैरह अवेलेबल है, प्रैक्टिस पेपर अवेलेबल है, इस वजह से। तीसरे नंबर पे मैं जो आपको सजेस्ट कर सकता हूं वो सुजाता घोष है, सुजाता घोष की पुस्तक को। इतना ही नहीं, जो वन ऑफ द इंपॉर्टेंट है Plassey to partition, Plassey to partition, Plassey to partition, ये जरूर किताब को पढ़ें। अगर कोई यूजीसी के द मोस्ट रिकमेंडेड बुक में से मैं ये बुक को रिकमेंड कर रहा हूं आपको, पार्टीशन टू शेखर बंदोपाध्याय की ये पुस्तक है, शेखर साहब की, ये किताब को जरूर पढ़ें। ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट मॉडर्न history के लिए। इसके रेफरेंसेस बुक से डायरेक्ट क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आते हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन आपके एग्जाम में इस रेफरेंस से पूछा जाता है, कान खोल के सुन लीजिए। उसके अलावा ई नंबर पे अब आपके पास है एल भाषम साहब की the wonder that was India, the wonder that was India, that was India. अब ये आप लोग सोच रहे होंगे सर इतनी बुक कैसे, एल भाषम साहब की ये पुस्तक को आप स्टडी कर सकते हैं। इसके अलावा एफ नंबर पे एक और एक्स्ट्रा ले लेते हैं, एफ नंबर पे that is the very important struggle of independence या स्ट्रगल फॉर इंडिपेंडेंस लिख लीजिएगा, India's struggle for independence, for independence, Bipin Chandra B Chandra की किताब को आप स्टडी कर सकते हैं। इसके अलावा ट्रूमेंस, ट्रूमेंस, ट्रूमेंस की किताब को आप स्टडी कर सकते हैं। प्रमोद सिंह की ये किताब है, प्रमोद सिंह साहब की। तो अब आप ये सोच रहे होंगे कि सर इतना किताब पढ़ेंगे सिर्फ नेट जेआरएफ के लिए, तो मैं इसीलिए पहले ही आपको सजेस्ट किया था कि इस बुक को पढ़ लीजिए, एनसीईआरटी और यूजी और पीजी लेवल के पुस्तक को। अगर आप इस किताब को नहीं पढ़ते, दिमाग में अगर चुल मचा हुआ है, तो मैं एक चीज़ और भी है, एक बहुत इंपॉर्टेंट पुस्तक के रूप में हम जानते हैं जहां तक कि वो है आप डायरेक्टली कृष्णा रेड्डी की एक किताब को आप स्टडी कर लें, ये मोर देन सफिशिएंट है ये बुक। वैसे सारे के सारे बुक आपके नेट जेआरएफ के क्वेश्चंस, क्योंकि कहाँ से पूछेगा प्रश्न वो नहीं पता, लेकिन बहुत सारे डिटेल्स में कृष्णा रेड्डी की किताब अवेलेबल है, आप इसको ले सकते हैं। साथ साथ जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी मैं आपको यही कहूँगा कि अगर आप वाकई में सहारा किताब के अलावा भी अगर आप चाहते हैं कि 100% सिक्योरिटी चाहिए नेट जेआरएफ में, तो हमारे साथ ये सेशन जरूर ज्वाइन करें। 26 तारीख से मेरा बैच स्टार्ट हो रहा है साढ़े आठ से 10 बजे रात के बीच में, और ये ugc net history के लिए पूरी तरह से डेडिकेटेड है। इन सभी किताब का को पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। मेरे नोट्स अड्डा 24/7 के नोट्स से आप कंप्लीट कर सकते हो कोर्स को, और इतने अच्छे से कि 100% आप अपना सिक्योर कर सकते हैं नेट जेआरएफ के। ज़्यादा से ज़्यादा मैं यही कहूँगा जाते जाते कि आप इस कोर्स को जिस तरह से डिज़ाइन किया गया है, इस कोर्स को आप खरीद सकते हैं वाई छः सौ अट्ठाईस कोड लगाकर, जिसमें आप 77% से भी ज़्यादा आप जो है अपना फी माफ़ करवा सकते हैं, फ्री करवा सकते हैं। तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप मेरे साथ ज़रूर जुड़ें। कुछ अच्छे बुक्स, कुछ अच्छे नोट्स और मेरी गाइडेंस के साथ इस बार का ugc net upcoming जो होने वाला है, इसमें अपना 100% रिकॉर्ड बनाए, अपना 100% जो है सिक्योर करे अपने नेट जेआरएफ को। इसी के साथ अलविदा दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।